नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों मैं करुणा आज की वीडियो में लेकर के आई हूँ painting fine art class 11th का चैप्टर 5 सिंधुघाटी की कला। बेटा इस टॉपिक पर एक वीडियो और आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी जिसके अंदर हमने इस चैप्टर के नोट्स को अच्छे से डिस्क्राइब किया है। आपने वो वीडियो अगर नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा आपका चैप्टर 4 प्रागैतिहासिक कालीन शिलाचित्र और उसके क्वेश्चन एंड आंसर पर भी हमने वीडियो बनाई हुई है, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं, आपने अभी तक शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगा आपके model test paper, practice paper, exam paper, answer keys और भी बहुत कुछ। तो बेटा शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। आज की वीडियो में आपका सबसे पहला क्वेश्चन जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित मुख्य स्थलों की अवस्थिति का वर्णन कीजिए। मतलब कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो प्रमुख स्थल हैं वो वर्तमान में कहाँ पर स्थित हैं। ठीक है, अवस्थिति मतलब वर्तमान में वो कहाँ पर हैं। तो सभ्यता से संबंधित मुख्य स्थलों की आवृत्ति का वर्णन निम्नलिखित है, जिसके अंदर सबसे पहली जगह आ जाती है हड़प्पा। तो बेटा हड़प्पा आपको देखने के मिल, मिलेगी पश्चिमी पाकिस्तान के लरकाना जिले में। आजकल ये जो जगह है वो पश्चिमी पाकिस्तान का एक जिला है लरकाना, जहाँ पर आपको मिलेगी। सेकंड है आपकी मोहनजोदड़ो। तो बेटा मोहनजोदड़ो भी इन दिनों पश्चिमी पाकिस्तान में ही आपको मिलेगी। इसके अलावा गुजरात जो कि इंडिया में है उसके अंदर आपको देखने मिल जाएगा लोथल, धोलावीरा और रंगपुर। इसके अलावा बेटा राखीगढ़ी और बनावली ये आपको मिलेंगे हरियाणा में, ये भी सैंधव क्षेत्र है। कालीबंगन ये आपको मिलेगा राजस्थान में। आलमगीरपुर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट स्पेस हैं किसके, सैंधव सभ्यता के, जिनको हम इन इन स्टेट्स में और कंट्रीज़ में देख सकते हैं। अगर हम पूरे सैंधव क्षेत्र की बात करें तो पूरा का पूरा जो सैंधव क्षेत्र है वो तीन कंट्रीज़ में है, अफगानिस्तान में, पाकिस्तान में और इंडिया में। पहले ये पूरा इंडिया का ही पार्ट हुआ करता था, लेकिन विभाजन हुए हैं जिसके कारण अब ये सैंधव सभ्यता, जिसको हम हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं, तीन स्टेट्स में चली गई, तीन कंट्रीज़ में चली गई, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया। इसके बाद बेटा आपका जो सेकंड क्वेश्चन है वो है जो मूर्तियां सिंधु घाटी सभ्यता के विभिन्न स्थलों से प्राप्त हुई हैं, क्या वे कला की दृष्टि से ऐतिहासिक महत्व की हैं? तो आप लोग क्या समझते हो, ऐतिहासिक महत्व की हैं तो आप कैसे बताओगे? तो इसका आंसर हम यहाँ पर देखेंगे कि जो मूर्तियां सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों से प्राप्त हुई हैं वो ऐतिहासिक महत्व की हैं कला की दृष्टि से।
क्यों? क्योंकि इस समय के लोगों की आ, क्योंकि इस समय के लोगों की कलात्मकता की समझ का पता इनके द्वारा बनाई गई इन मूर्तियों से ही चलता है। हमें यह भी जानकारी मिलती है कि उनमें इतनी विस्तृत कल्पनाशीलता थी। किन लोगों में? सैंधववासियों में। उनके द्वारा किया गया मानव, पशु पक्षियों व ज्यामितीय आकृतियों का चित्रांकन वास्तविकता से परिपूर्ण व उच्च कोटि का है। मृण मूर्तियों का निर्माण हुआ, धातुओं की ढलाई हुई, पशुओं और जानवरों तथा मानव आकृतियों का निर्माण जो इन लोगों ने किया है वो बहुत ही ध्यान से किया है। किसने? सिंधुवासियों ने। इसके अंदर आप ये सारी चीज़ें लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका कांस्य मूर्ति, जिसका नाम है नर्तकी या नृत्यांगना, के ऐतिहासिक और कलात्मक पहलू को बताइए। सबसे पहले हमको ऐतिहासिक और कलात्मक दोनों चीज़ों में अंतर पता होना चाहिए। ऐतिहासिक मतलब जिससे हमें किसी के काल, समय या उसके कि वो क्यों बनाया गया, क्या कारण था उसको बनाने का, इनके बारे में पता चलता है, तो वो चीज़ कहलाती है आपकी ऐतिहासिक। और कलात्मक, कलात्मक आप लोग समझते ही हैं, उसका रंग, रूप, आकृति, माध्यम, है ना, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं कलात्मक। तो इसका आंसर देख लेते हैं बेटा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कांस्य मूर्ति, जिसका कि नाम नर्तकी या नृत्यांगना है, उसका क्या ऐतिहासिक महत्व है। तो मूर्ति का नाम तो नर्तकी या नृत्यांगना आप बोल सकते हो। कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदड़ो पाकिस्तान से मिली है। किस मीडियम में बनी है? तो आप बता सकते हो कि कांस्य मीडियम में बनी है। 2500 ईसा पूर्व के समय बनी है और जो इसका आकार है वो 10.5 सेंटीमीटर है या फिर 4.5 इंच है, ठीक है। इसके अलावा आप अगर इसको देखोगे वर्तमान में, इसको अगर आप देखना चाहो तो आप कहाँ पर जाओगे? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। अब बात करते हैं इस मूर्ति के कलात्मक महत्व की। तो कांस्य नर्तकी ये जो प्रतिमा है वो एक लुभावने अंदाज में खड़ी हुई है। अगर आप इस मूर्ति शिल्प को देखोगे तो ये बहुत ही लुभावने अंदाज में खड़ी हुई है। मैं अभी आपको इसका चित्र भी दिखाऊंगी। उसके जो बाल हैं वो पीछे की तरफ बंधे हुए हैं। किस रूप में? जूड़े के रूप में। इसका जो बायां हाथ है वो सीधे हाथ के मुकाबले ज़्यादा चूड़ियाँ इसको पहनाई गई हैं, जो कि कोहनी से ऊपर, यानी कि कोहनी के ऊपर भी, कोहनी के नीचे कलाई में चूड़ियाँ पहनते हैं, लेकिन कोहनी के ऊपर, जैसे राजस्थान में प्रचलन है कोहनी के ऊपर चूड़ियाँ पहनने का, तो इस तरह से पहनी हुई हैं। गले में एक हार है जो कि तीन कोड़ियों से बना हुआ है।
इसका जो एक हाथ है वो दाहिना कूल्हे पे रखा हुआ है, मतलब दाहिना हाथ जो है वो कूल्हे पर रखा हुआ है और जो इसका बायां हुआ बायां हाथ है वो लटका हुआ है और उस हाथ में उसने एक कटोरे को पकड़ा है। नर्तकी की जो खड़ी होने की मुद्रा है उसको देख करके ऐसा लग रहा है कि नर्तकी ने अपना नृत्य समाप्त कर लिया है। इसकी जो आंखें हैं वो बड़ी बड़ी हैं, नाक थोड़ी चपटी है। इस मूर्ति को देख करके यह पता चलता है कि सिंधुवासी जो थे वो धातु विज्ञान की जो कला है उससे परिचित थे, क्योंकि यह मूर्ति शिल्प उन्होंने किसमें, मधुशिष्ट शैली में बनाया। मधुशिष्ट शैली क्या होती थी? उसके अंदर मोम से एक पुतला बनाया जाता था या फिर वो मूर्ति शिल्प बनाया जाता था जो कलाकार बनाना चाहता है, और फिर उसको वो लेप लगा देता था, किसका, धातु का, और फिर अंदर से आग से उसको पिघला देता था। उससे क्या होता था कि मोम बाहर निकल जाता था। तो ये वाली जो प्रक्रिया होती है वो मधुशिष्ट शैली की प्रक्रिया है और इसके बारे में सिंधुवासियों को ज्ञान था। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बेटा, हड़प्पा से प्राप्त मूर्ति पुरुष धड़ में कौन सी विशेषताएं विद्यमान हैं? तो हड़प्पा से जो पुरुष धड़ प्राप्त हुआ है वो लाल चूने पत्थर से बना हुआ है। ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है इस क्वेश्चन में। और 2500 बीसी यानी कि 2500 ईसा पूर्व में बना हुआ है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा हुआ है। इसको बहुत मजबूती से तपा करके बनाया गया है। पूरी आकृति जो है वो बहुत मजबूत बलिष्ठ सी है, देखने को देखने में ऐसा लगता है। और जो इसका पेट है वो उभार कर बनाया गया है, यानी कि मोटा पेट आकृति का बनाया गया है। इस मूर्ति को जब हम देखते हैं तो हमको लगता है कि उस काल के जो लोग थे मूर्तियों के विभिन्न अंग जो बनाते थे उनको गतिशील बना देते थे, गतिशील बनाने की कला में पारंगत थे। क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ चलते हैं, जो है क्या मातृदेवी एक मूर्ति है, इस पर आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। तो सिंधुवासी जो थे सर्वाधिक मात्रा में मातृदेवी की मूर्तियां बनाते थे। इनका जो निर्माण है वो टेराकोटा मीडियम में किया जाता था। अब ये टेराकोटा क्या होता है? तो बेटा होता है टेराकोटा मिट्टी। जब मिट्टी को पका लेते हैं, पहले कोई उसको शिल्प का आकार दे दिया, मूर्ति का आकार दे दिया और उसको पका लिया, जिससे कि वो थोड़ा लाल आकार, लाल रंग में हो जाती है, तो वो होता है टेराकोटा यानी मिट्टी की मूर्तियाँ। तो मातृदेवी की जो मूर्तियाँ हैं वो अधिकतर मिट्टी में बनाई गई हैं, यानी टेराकोटा मीडियम में बनाई गई हैं, ठीक है। और क्योंकि ये मूर्तियाँ बहुत अधिक मात्रा में बनी हैं तो इस कारण इस मूर्ति के आकारों में भिन्नता है। मतलब आप अपनी बुक में भी देखोगे तो आपको दो मूर्तियाँ दिखाई गई हैं जो कि दोनों बिल्कुल अलग-अलग तरीके से बनी हुई हैं।
इस और यही इसका कारण है भिन्नता का, क्योंकि बहुत ज़्यादा मात्रा में बनी है तो अलग-अलग तरीके से बनी है। और क्या दिक्कत है इन मूर्तियों में? इनका जो शारीरिक अनुपात है वो ऊपर नीचे है, यानी कि अनुपातहीन है, हाथ बड़े हैं, पैर छोटे हैं, ठीक है। इस तरह की एक कमी जो है देखने मिलती है मातृदेवी की मूर्तियों में। इसके अलावा जो इनकी मुख मुद्रा है वो अशोभनीय है, मतलब सुंदर फेस नहीं बनाए हैं। कलाकार का जहाँ पर जैसा मन किया उसने वैसा बना दिया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है बेटा, यूनिकॉर्न बुल एक श्रृंगी सांड नामक मोहर से कौन सी विशेषताएं स्पष्ट होती हैं? तो आ, बहुत सारी मोहरें हमको सैंधव सभ्यता से मिली हैं, जिसमें कि पशुपति मोहर भी है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये पशुपति मोहर, बहुत ज़्यादा फेमस भी है सिंधु सभ्यता से। तो यहीं पर एक और आ, मतलब प्रचलित मुद्रा है जो है यूनिकॉर्न बुल। तो यूनिकॉर्न बुल को एक सींग वाला सांड बोला जाता है, ठीक है, मतलब एक नाम इसका एक सींग वाला सांड या एक श्रृंगी सांड भी है। इस मोहर पर अंकित आकृति एक ऐसे जीव की है जिसकी गर्दन के ऊपर का जो भाग है वो एक सींग वाले सफ़ेद घोड़े के समान तथा बाकी भाग धड़ बिना कुबड़ वाले सांड की भांति दिखाया गया है। ये मोहर मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है, जो कि शैलखड़ी पत्थर से बनाई गई है। शैलखड़ी भी बेटा मिट्टी को ही एक तरह से बोलते हैं, मतलब जैसे चूना पत्थर होता है वैसे ही शैलखड़ी पत्थर है, खड़िया भी इसको कहीं पर बोला जाता है। और वर्तमान में इस मोहर को आप कहाँ देख सकते हो? राज्य संग्रहालय नई दिल्ली में वर्तमान में आप इस मोहर को देख सकते हो। तो ये थी आपकी एक श्रृंगी सांड और ये था आपका पूरा चैप्टर नंबर फाइव सिंधुघाटी की कला के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का विवरण। आशा करती हूँ बेटा वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करना, आपको और कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए उसके लिए कमेंट करना, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और बेटा चैनल भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर दें।